नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं अभिसार शर्मा और इस कार्यक्रम में मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश। और आज जिन तीन विषयों की हम चर्चा करने जा रहे हैं वो आपके सामने। मुद्दा नंबर एक, गोवा के अंदर Congress का बिखराव, लगभग पूरी पार्टी बीजेपी में शामिल, विपक्ष पर भारतीय जनता पार्टी का डाका। मुद्दा नंबर दो, राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा पर, मगर उनके खिलाफ भाजपा का दुष्प्रचार। मुद्दा नंबर तीन, बंगाल में हमने देखी हिंसा, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के नेता जो हैं वो तमाम जो हैं हदों को पार कर रहे थे, मगर मीडिया पूरी तरह से खामोश। जी हां, मगर सबसे पहले हम चर्चा करना चाहेंगे गोवा की। गोवा में क्या हुआ? गोवा में पार्टी के, यानी कि Congress पार्टी के सात आठ विधायक वो बीजेपी में शामिल हो गए, ग्यारह में से। मुझे तो ये नहीं समझ आ रहा कि वो तीन क्यों बचे हुए हैं। आपको याद होगा दोस्तों, इसी तरह से कर्नाटक में विपक्ष की सरकार थी, चली गई। मध्य प्रदेश में Congress की सरकार थी, चली गई। Maharashtra में क्या हुआ आपने देखा। तो एक तरह से विपक्ष को जो जनादेश मिला हुआ है उस पर डाका मारा जा रहा है और विपक्ष को नेस्त नाबूद किया जा रहा है। क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत करेंगे उर्मिलेश के साथ।
अभिसार, मैं समझता हूं कि ये जुलाई में, जून जुलाई में ही ये घटना, ये दल बदल हो गया होता, लेकिन शायद भारतीय जनता पार्टी को बेहतर लगा कि राहुल गांधी जब भारत जोड़ो यात्रा पर निकलेंगे या जब वो यात्रा कर रहे होंगे तब ये करेंगे तो हमें डाइवर्जन या डाइवर्ट करने में एक ज्यादा सहूलियत होगी। तो ये एक समय चुना गया है। एक तो ये पहलू इसका है। दूसरा इसी से जुड़ा पहलू है कि Digambar Kamat जो चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे, वो देवी देवताओं से उनको गो अहेड मिल गया। उन्होंने कहा कि हाँ हाँ बिल्कुल करो, और इस तरह से इसमें देवताओं को भी जोड़ लिया गया इस दल बदल में। अनोखा देव, अनोखा दल बदल है ये हमको लगता है दुनिया का।
भाषा, आप बताएं क्या है इस खबर का पंच?
देखिए, इसमें सबसे बड़ी बात है कि पहली बार ऑफिशियली भाजपा के समर्थन में भगवान जी उतरे हैं, क्योंकि उन्होंने बाकी सबको तो घसीट ही लिया था, लोकतंत्र के जितने खेमे थे। यहां पर जिस तरह से उन्होंने कहा कि मैं भगवान के पास पहले गया था, पहले उन्होंने कहा कि हम Congress के साथ रहेंगे क्योंकि Congress के ही वो पूर्व मुख्यमंत्री हैं, और इसके बाद जिस तरह से उन्होंने पूरी बेशर्मी के साथ साफ साफ कहा कि इस बार वो जब मंदिर गए, भगवान से पूछा तो भगवान ने हरी झंडी दे दी। तो मेरा ये सवाल बहुत सीधा सा है कि ये भगवान कौन है? ईडी है, सीबीआई है, या 30-40 करोड़ रुपए की रकम है जिसके बारे में Congress दावा कर रही है? अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
तो चलिए, Digambar Kamat के तो सपने में महालक्ष्मी आ गई, भगवान आ गए, मगर मैं ये समझना चाहता हूं, क्या ज्योतिरादित्य सिंधिया के भी सपने में कोई आया था? एकनाथ शिंदे के सपने में भी कोई आया था? और जैसे कि भाषा ने जिक्र किया, ये सपने में कौन आ रहा है? सपने में आकर कोई ये तो नहीं कहता मित्रों आओ बीजेपी में शामिल हो जाओ, इससे देश का भला होगा। खैर, चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। उर्मिलेश जी, बहुत ही हास्यास्पद हो गया है और जैसे कि भाषा ने जिक्र किया, भारतीय जनता पार्टी डाका डालने के लिए सभी हदों को पार करने को तैयार है और अब भगवान ईश्वर का जिक्र कर रहे हैं Digambar Kamat. यानी कि आप अपनी राजनीतिक वफादारी पलट देते हैं इस तरह से और सहारा आप धर्म का ले रहे हैं और यह कह रहे हैं कि इससे प्रधानमंत्री Narendra Modi के हाथ मजबूत होंगे। वाकई बहुत ही हास्यास्पद है ये।
अभिसार, मैं समझता हूं कि गोवा की इस घटना के बाद भले ही गोवा एक छोटा राज्य हो देश का, लेकिन एक सिलसिला है। मध्य प्रदेश का नाम आपने लिया, कर्नाटक का आपने नाम लिया, मणिपुर का नाम भी जोड़ लीजिए, बहुत सारे सूबों में ये सब घटनाएं होती रही हैं। और भारतीय जनता पार्टी ने दल बदल को जिस तरह से एक अनोखे अंदाज में एडॉप्ट किया है, आ, मैं समझता हूं कि दल बदल विरोधी कानून के जितने संशोधन अब तक हुए हैं, अब तक जितने हुए हैं, वे बेमतलब हो गए। ऐसा लगता है कि दल बदल विरोधी कानून जो हमारे यहाँ कई बार जो इंट्रोड्यूस किए गए, संशोधन किए गए, उनको अब फिर से दोबारा देखने की जरूरत है कि कैसे हम भारत के लोकतंत्र को बचाएं, क्योंकि इससे चुनाव बेमतलब हो जाएंगे। चुनाव में अगर विपक्ष कहीं चुनाव जीतता है तो उस लोकतंत्र को हाईजेक कर लिया जाएगा, उसको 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 बिल्कुल दल बदल के जरिए वहां पर सरकार तोड़ दी जाएगी अगर कोई विपक्षी दल बहुत मजबूत नहीं है तो। ऐसी स्थिति में मेरा मानना है, और एडीआर के जो चलाने वाले लोग हैं, आ, मैं समझता हूं कि उन्होंने बहुत अच्छी एक सलाह दी है अपने देश के राजनीतिक दलों को कि उन्हें अब चाहिए कि दल बदल विरोधी कानून में महत्वपूर्ण संशोधन करें, जिससे कि भारतीय जनता पार्टी द्वारा जो दल बदल विरोधी कानून को एक बिल्कुल बेमतलब किया गया है उसको रोका जा सके।
उर्मिलेश जी, बहुत अहम बात यहां पर उर्मिलेश जी ने उठाई है कि दल बदल कानून वो कितना बेमानी हो गया है। मैं एक और चीज बोलना चाहूंगा कि उसे जिस तरह से औपचारिक जामा मास मीडिया पहनाती है, उसे मास्टर स्ट्रोक बताकर भाषा, वो सबसे ज्यादा शर्मनाक है। उर्मिलेश जो बात कह रहे हैं कि भाई बदलने की जरूरत है, आप जानते हैं जब तक सत्ता आपके हाथ में, व्यवस्था आपके हाथ में, भाषा कोई कुछ नहीं बदलने वाला है। ऊपर से मीडिया इसे मास्टर स्ट्रोक बताता है, बेशर्मी से अपने प्राइम टाइम स्लॉट्स में बैठ के मेज के सामने बैठ के इसे मास्टर स्ट्रोक बताया जाता है। तो मुझे लगता है कि विपक्ष की हालत बहुत दयनीय है, चीजें बदलने नहीं वाली हैं, जिसका जिक्र उर्मिलेश ने किया।
क्योंकि देखिए सबसे बड़ा सवाल है कि ये बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा, कौन लोग हैं जो संसद में ये कानून के में संशोधन की बात करेंगे और बीजेपी क्यों चाहेगी?
हम्म
क्योंकि यह तो उसके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, जहां उर्मिलेश जी जिक्र कर रहे हैं कि वे चाहते ही हैं कि पूरा विपक्ष जनता के बीच डिस्क्रेडिट होगा, क्योंकि जब चुनाव होंगे, हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि अभी राज्यों में चुनाव है, 2024 में आम चुनाव है, उससे पहले ये संदेश मतदाताओं के बीच जा रहा है, चुने कोई, आप किसी को भी चुने, उनको हम खरीद के अपने पास बैठा लेंगे, हम सरकार अपनी बनाएंगे।
हम्म
ये लोकतंत्र के लिए, लोकतंत्र, हाँ, क्योंकि लोकतंत्र के खात्मे की घंटी है, छोटी मोटी बात नहीं है ये तो।
और इसके जरिए विपक्ष की विश्वसनीयता पर भी हमला है। हम्म हम्म
लोकतंत्र का, अगर विपक्ष नहीं तो लोकतंत्र नहीं, फिर तो पूरी की पूरी तानाशाही हो जाएगी, एक पार्टी का रूल हो जाएगा।
बिल्कुल। हम्म हम्म
और मुझे लगता है कि इसमें जो सबसे घिनौना काम गोवा में हुआ है, मुझे लगता है कि धर्म के नाम पर आप राजनीति करते आए हैं मोदी जी, भाजपा, आरएसएस, कम से कम अधर्म के लिए तो भगवान का नाम ना लीजिए।
हम्म हम्म
जहां पे आप रिश्वत लेकर डर से अपनी प्रतिबद्धताएं बदल रहे हैं, वहां पर आप भगवान की जिक्र करते हुए तो आपने बता दिया कि साम दाम दंड भेद, सारी चीजें हम अपने पास रख लेंगे और जनता का जो विश्वास, जनता का जो वोट है उसे हम चुरा लेंगे और डंके की चोट पे चुरा लेंगे।
हम्म जी, हम्म उर्मिलेश जी देखिए, पूरा एक ट्रेंड दिखाई देता है। चलिए, गोवा के बारे में अक्सर कहा जाता है कि गोवा की एक संस्कृति रही है आया राम गया राम की, यहां पर वफादारियां इसी तरह से बदलती हैं। मगर आप Maharashtra की तरफ देखिए साहब, देश की आर्थिक नब्ज, वहां पर ईडी का ऐसा डर कि ShivSena का वजूद खतरे में आ गया। कर्नाटक को कौन भूल सकता है वो कथित ऑडियोज जो सामने हैं जहां येदियुरप्पा खुद बात कर रहे हैं दूसरे दलों के विधायकों के साथ। मध्य प्रदेश देखिए साहब, मैं नहीं बोला हूं, Shivraj Singh Chouhan ने बाकायदा एक रैली में बोला था उर्मिलेश जी कि यह फरमान हमें प्रधानमंत्री कार्यालय से आया था, प्रधानमंत्री Narendra Modi की नाक का सवाल था। तो यहां कॉन्स्टिट्यूशनल पद पर बैठे लोग भीड़ के सामने, जनता के सामने बोल रहे हैं कि इस काम में प्रधानमंत्री का फरमान शामिल है। तो जाहिर सी बात है इन चीजों पर किसी किसी भी तरह का डिस्कोर्स संभव है?
देखिए, मैं समझता हूं अभिसार की इसमें जनता के बीच से अगर कोई बड़ा इनिशिएटिव नहीं उभरता और इसमें जुडिशरी, इसके अलावा जो नागरिक अधिकार आंदोलन है उनसे जुड़े हुए संगठन है, जब तक वो आगे नहीं बढ़ते तब तक केवल विपक्षी राजनीतिक दलों से ये काम संभव नहीं हो पाएगा। क्योंकि देखिए, हो ये रहा है कि चाहे मणिपुर की घटना, आपने Maharashtra का जिक्र किया, अभी झारखंड में मौजूदा सरकार जो अभी चल रही है आ, उसको भी गिराने की कोशिशें बहुत तेज हैं। तो दल बदल हमारे यहाँ पहले भी होता रहा है, Congress जब सेंटर में उसकी रिजीम थी तब भी होता रहा है, लेकिन आज के दौर में दल बदल को जितना विकृत किया गया है और इतना फ्रीक्वेंट और आम बना दिया गया है, वो अभूतपूर्व है, अनप्रेसिडेंटेड है।
हम्म।
तो ऐसे में जैसा मैंने पहले कहा कि भारत में डेमोक्रेटिक इलेक्शंस का कोई मतलब नहीं रह जाएगा अगर ये कल्पना कीजिए 2024 में Narendra Modi जी की अगुवाई में भारतीय जनता पार्टी को हार मिल गई, अगर वो हार गए, लेकिन हारने के बावजूद दल बदल करके अगर बीजेपी फिर से चुनाव जीत गई तो इस देश का क्या होगा और और चुनाव का मतलब क्या रह जाएगा, भारत के पार्लियामेंट्री इलेक्शन का क्या मतलब रह जाएगा।
सही बात। हम्म। जी उर्मिलेश जी।
इसलिए मेरा मानना है कि समय रहते हुए अगर इस देश में जुडिशरी, नागरिक अधिकार आंदोलन और अपने देश के आम नागरिकों के बीच से कोई कोई बड़ी इनिशिएटिव, बड़ी पहलकदमी नहीं उभरती है तो इस देश को बहुत सीरियस थ्रेट है डेमोक्रेसी के बचे स्ट्रक्चर को।
मैं मैं यहाँ पे भाषा आपसे एक चीज पूछना चाहता हूं, जिन शब्दों का यहाँ पर उर्मिलेश जी ने इस्तेमाल किया, विकृत, ये तमाम चीजें तो हैं, मगर आप जानते हैं ये पूरा एक संगठित उद्योग है जो चल रहा है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, जिसमें आप मास मीडिया का इस्तेमाल करें, चुनावों के दौरान आप इनके जो बिजनेस जुड़े हुए हैं, जो बिजनेसमैन इन्हें स्पॉन्सर करते हैं, उन पर रेट डालें, फिर चुनाव के दौरान ही एनआईए का प्रवेश हो जाएगा, सीबीआई का प्रवेश हो जाएगा, इनकम टैक्स ईडी का प्रवेश हो जाएगा। चुनाव के बाद अगर जीत गए वो, मतलब मुझे बताइए, ये तो कल्पना से विचित्र है कि Suvendu Adhikari Amit Shah से मुलाकात करते हैं और तृणमूल जिसके पास 200 से ज्यादा विधायक है उनके बारे में कहते हैं कि मैंने 150 की लिस्ट दे दी है और 2024 में Mamata Banerjee की सरकार गिर जाएगी।
जी।
हौसला देखिए इस पार्टी का, भारतीय जनता पार्टी का हौसला देखिए।
मतलब मतलब बेशर्मी का हौसला, मतलब ये इससे ज्यादा बेशर्मी।
हाँ।
और जो उर्मिलेश जी कह रहे हैं, मतलब पूरी नंगई पर है, आपके पास कोई पर्देदारी की जरूरत नहीं।
हम्म।
और इसमें जो बहुत अहम भूमिका है अभिसार, वह मीडिया की है, क्योंकि मीडिया ने लोगों के दिमाग में जो अवधारणा का खेल भाजपा लंबे समय से खेल रही है दो हजार चौदह से लेकर अभी तक, उसमें आप देखिए कि सारा जो मीडिया है हर एक चीज में उनके कदम से आगे बढ़कर कदम चला रहा है।
हम्म। हम्म।
और यहाँ पर आपने जो एक बात कही उसमें जो खबर आई है उस पर ध्यान देना बहुत जरूरी है।
हम्म।
Maharashtra से जो खबर आई है, वेदांता समूह का जो पूरा का पूरा ताना बाना आज इंडियन एक्सप्रेस ने खोला है कि एकनाथ शिंदे 30 जून को किस तरह से सत्ता में आते हैं, तुरंत बाद वह समझौता करते हैं वेदांता समूह के साथ, और गुजरात और Maharashtra के बीच का जो पूरा का पूरा रिश्ता है।
हम्म। हम्म।
तो हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि जो सरकार रद्दोबदल हो रही है, ये जो खरीद फरोख्त हो रही है, इसमें पैसा कहाँ से आ रहा है?
हम्म।
और ये जो मुंबई का हुआ है मामला, वो मुंबई का मामला मामूली नहीं है, क्योंकि हम सब लोग लगातार बोलते रहे हैं कि ये भारतीय नब्ज राजधानी है अर्थव्यवस्था की।
हम्म। हम्म।
तो वहां पर इतना बड़ा खेल खुलेआम सबके सामने होना और उसको लेकर बड़े पैमाने पर एक पब्लिक परसेप्शन बना देना कि भाई ये तो Amit Shah जी के पास था।
हम्म। हम्म।
कंट्रोल। अब देखिए ना, गर्व से ये खबरें आती हैं कि Amit Shah जी कंट्रोल कर रहे थे कि ऑपरेशन ईडी जो चल रहा है, जिसे ऑपरेशन लोटस कह रहे थे, और बार बार उसे एक मास्टर स्ट्रोक, मतलब जो सबसे बड़ा भ्रष्टाचार है, हम सब लोग पत्रकारिता में पैदा हुए जब से देख रहे हैं, horse trading is a bad name.
और उसे बार बार मास्टर स्ट्रोक बताना। हाँ हाँ Yes,
खरीद फरोख्त का आप अच्छा कैसे बता, लेकिन आज की तारीख में आप देखिए लोकतंत्र को खरीदना ही नया नॉर्मल है मोदी सरकार में।
ठीक, बिल्कुल, अब इसे मास्टर स्ट्रोक बताया जाता है दोस्तों। और इंडिया की बात में आज का जो दूसरा मुद्दा है, राहुल गांधी जैसे कि आप जानते हैं भारत जोड़ो यात्रा पर हैं, मगर समानांतर तौर पर उनके खिलाफ दुष्प्रचार चल रहा है। कभी उनकी टी शर्ट पर टिप्पणी की जाती है जिसमें खुद गृह मंत्री प्रवेश कर जाते हैं, कभी यह कहा जाता है कि वो बच्चों का दुरुपयोग कर रहे हैं। क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत करेंगे हम उर्मिलेश जी से।
आ, मैं समझता हूं अभिसार, ये ये आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी की बहुत आजमाई हुई पुरानी पॉलिसी है कि वो र्यूमर के आधार पर लोगों की राजनीति को खंडित करने की कोशिश करते रहे। ये नेहरू से लेकर और राहुल गांधी तक आप देख सकते हैं, मौजूदा दौर में जो वो कर रहे हैं वो उसी का नतीजा है।
भाषा, आप बताएं क्या है इस खबर का पंच?
देखिए अभी साहब, मेरा तो बहुत साफ मानना है कि राहुल गांधी की और Congress की जो भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, इससे भाजपा डर गई है, हिल गई है, और उससे भी बड़ी बात कि उसे अपनी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज पर भरोसा नहीं रहा है। इसीलिए उसने हमला करने के लिए, तमाम तरह के झूठ परोसने के लिए सीधे गृह मंत्री और अपनी फेवरेट मंत्री Smriti Irani को मैदान में उतारा है, जो लगातार झूठ के आधार पर एक दूसरे ढंग का दुष्प्रचार इस यात्रा पर कर रही हैं। अभिसार, क्या है आपका पंच?
मुझे लगता है भाषा कि इस मुद्दे पर मेरा पंच ये है कि राहुल गांधी बदनाम करो एक संगठित उद्योग है जो भारतीय जनता पार्टी के प्रचार में चलता है। और मुझे ऐसा लगता है कि बीजेपी को गंभीरता से मेरे एक मशवरे पर विचार करना चाहिए कि वो एक मंत्रालय खोल दें। एक तरफ तो आप कहते हैं कि राहुल गांधी गैर जरूरी हैं, उनका मजाक उड़ाते हैं, मगर दूसरी तरफ पूरा एक प्रचार तंत्र चलता है उनके खिलाफ। एक मंत्रालय बनाइए और Smriti Irani जो हैं वो उनकी मंत्री हों।
उर्मिलेश जी, ये अपने आप में दोहरे मापदंड हैं और मुझे लगता है कि Amit Shah ये तमाम बातें इसलिए कह पाते हैं क्योंकि Amit Shah ने उनकी टी शर्ट पर टिप्पणी की थी। हम्म ये वो Amit Shah हैं जिनके बेटे बगैर किसी क्वालिफिकेशन के बीसीसीआई में इतने अहम पद पर हैं। ये वो बीजेपी है जो भूल जाती कि प्रधानमंत्री Narendra Modi दस लाख का सूट पहनते हैं और दस लाख का सूट एक अलग बात है, उसमें बाकायदा नमो नमो लिखा होता है और डेढ़ लाख का मेबाख का चश्मा। वो एक कौन सा डायलॉग है वो राजकुमार की फिल्म का कि जानी जिनके घर शीशे के होते हैं वो दूसरे घरों में पत्थर नहीं फेंका करते। मतलब बीजेपी जानती है वो ये सब इसलिए कह सकती है उर्मिलेश जी क्योंकि हाँ मफलर बिल्कुल, बीजेपी ये सब इसलिए कह सकती है क्योंकि वो जानती है उन्हें कटघरे में रखने वाला कोई नहीं है।
और Amit Shah जी का मफलर ना भूलिए।
मैं समझता हूं कि इसका सबसे बड़ा कारण तो ये है विसार की जो मेन स्ट्रीम मीडिया अपने मुल्क का है वो एक तरह से भोंपू बना हुआ है कि भारतीय जनता पार्टी दूसरे दलों के बारे में, दूसरे लोगों के बारे में जो कुछ कहेगी, आरएसएस या उसकी और विंग्स जो हैं, उसका जो IT cell है, जो भी कहेगा उसी को केवल वो रिपीट करते हैं, बार बार रिकॉर्ड बजाते हैं। अब अभी हाल में देखिए कितनी दिलचस्प बात है और कितनी आश्चर्यजनक बात है कि Smriti Irani, जिनका आपने नाम लिया, कैबिनेट मंत्री हैं, बहुत महत्वपूर्ण उनका आ, उनका उनका किरदार है इस सरकार में। वो कहती हैं कि साहब राहुल गांधी वहां पर कन्याकुमारी गए, वहां से उन्होंने निकाली यात्रा, लेकिन वो विवेकानंद की मूर्ति तक नहीं गए और विवेकानंद की मूर्ति पर जाकर के माल्यार्पण करता हुआ राहुल गांधी का जो फुटेज है वो सारी जगह है, लेकिन मीडिया को बड़ा डर लगा कि कैसे ये बात कहे वो, तो सोशल मीडिया पर ही केवल ये बात आई। अब नेहरू से लेकर के और राहुल गांधी तक आप देखें या गांधी से लेकर आजादी की लड़ाई के दूसरे नेताओं से लेकर आज तक देखें तो बिल्कुल एक साफ पैटर्न दिखता है कि ये संगठन भारतीय जनता पार्टी, आरएसएस या उसके आनुषंगिक संगठन अफवाहबाजी पर जबरदस्त ढंग से यकीन करते हैं और ये एक इंस्ट्रूमेंट की तरह यूज करते हैं अफवाहों को।
जी।
ठीक है अभिसार, एक चीज मैं इसमें और जोड़ूंगी कि इतनी शर्म की बात है कि देश का एक मंत्री, कैबिनेट मंत्री झूठ बोलता है, सारी दुनिया देखती है कि वो झूठ, वो कमरे में नहीं बोल रही, वो पब्लिक स्पेस में बोल रही है, मीटिंग में बोल रही हैं, झूठ बेनकाब होता है।
हम्म। हम्म।
राहुल गांधी की तस्वीर आ जाती है कि वो गए वहां पर रॉक में और वहां पे उन्होंने आ, सलाम ठोका, प्रणाम किया, जिसको कहने की प्रणाम तक नहीं किया।
हम्म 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 हम्म
एक शब्द माफी का नहीं।
हम्म।
मतलब अब आप सोचिए कि हम और आप अगर गलती से या कोई और नेता गलती से कुछ गड़बड़ करता है तो पहले हम क्या सोचते थे कि वो माफी मांगेगा, अपनी गलती सुधारेगा। ये जो एरोगेंस है कि हम झूठ बोलेंगे और उसके बाद भी हम लाजवाब कर देंगे मीडिया को, तो मीडिया कहीं से भी बेचारा क्या करेगा मीडिया।
भाषा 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 आप आप Smriti Irani की माफी की बात कर रहे हैं, उन्होंने अपने नथुने फुलाकर गुस्सा होके बिल्कुल वो अपने सास बहू जो उनका एक सीरियल हुआ करता था उसी अंदाज में कहा था, कि मेरे मेरे किसी परिवार का सदस्य की किसी का भी सिली सोल्स के साथ नाता नहीं है। आरटीआई सामने उभर कर आती है कि आरटीआई में स्पष्ट उभर कर आता है कि सिली सोल्स और उनके अपने पति की कंपनी जहां वो निदेशक थे उनमें एक सीधा नाता है, उस पर वो कुछ नहीं बोलते। और मुझे प्रधानमंत्री Narendra Modi का वो बयान याद आता है, झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो।
झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो।
और मेरे ख्याल से हिटलर के ही तो प्रचार तंत्र में था ना कि एक झूठ को इतनी बार बोलो कि जनता उसे सच मानने लगे।
और जनता माने ना माने, कम से कम वो खुद तो मानने ही ले, लेते हैं कि भाई नहीं, जनता तो मान ही रही है।
नहीं, जनता भी मानती, क्या बात कर रही हैं आप, जनता तो मान ही रही है।
मैंने कहा वो खुद भी खुद भी मान लेते हैं कि इस समय दो रुपए की चाय बेची, इस समय इन्होंने बुलबुल की सवारी की।
हम्म।
तो मुझे जो दूसरा सबसे बड़ा दुख है इस मामले मामले में कि जब ये सारे झूठ जो बहुत तकनीक के हिसाब से, कैमरे के हिसाब से बेनकाब होते हैं, तब कम से कम मीडिया की जो बुनियादी जरूरत है, मतलब मिनिमम आप जो कर सकते हैं कि आप एक सवाल पूछिए, नहीं तो कम से कम एक खबर तो चलाइए ताकि Smriti Irani जी को भी तो पता चले, क्योंकि वो हमें और आपको तो नहीं देख रही हैं, वो जिन चैनलों को देख रही हैं वहां पता तो चले कि आप इस तरह के ब्लंडर्स नहीं कर सकती।
हम्म। जी। हम्म। ठीक है। मीडिया की बात यहां पर हो रही है उर्मिलेश जी, मैं आपको बताऊं, आज ही ऑल्ट न्यूज ने एक पड़ताल की है, वो पड़ताल कल शाम को आई है। आपको याद होगा 2 सितंबर को जब नौसेना के ध्वज से जॉर्ज क्रॉस हटा दिया गया था तो मोदी जी ने क्या कहा था, आपको याद होगा उर्मिलेश जी, कि भाई अंग्रेजों की गुलामों की निशानी हटा दी गई। उसके बाद मीडिया ने एक झूठा प्रचार चलाया कि प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने तो 2001 में हटा दिया था, मगर मनमोहन सिंह ने आके फिर से जॉर्ज क्रॉस जो है वो बहाल कर दिया। जबकि हकीकत यह है कि अटल जी ने जाते जाते जॉर्ज क्रॉस को फिर से बहाल कर दिया था, क्योंकि नेवी की एक शिकायत थी कि समुद्र में जो नहीं दिखाई दे रहा था, जो जो नया नेवी नेवी का जो झंडा था, और ये मीडिया झूठ बोल रहा था।
दिखाई नहीं देता, एम्बलम बनाया गया था।
अब ये देखिए मीडिया इस तरह से काम करता है, तो मीडिया कहां पर सवाल करेगा Smriti Irani से उर्मिलेश जी?
देखिए, मैं मीडिया के ही कॉन्टेक्स्ट में कुछ सवाल उठाना चाहता था कि अपने देश में हो ये रहा है पिछले काफी वर्षों से कि जो अफवाहें ये लोग उड़ाते हैं, एक संगठित जैसे लगता है कि लेबोरेटरी काम कर रही है अफवाहों की, तो उसको जनता के बड़े हिस्से में इनकी अफवाह की मशीनरी की ताकत से इतने जबरदस्त ढंग से प्रचारित किया जाता है कि उस झूठ को सच मान लिया जाता है। आपने अभी जो उदाहरण दिया आ, नेवी के मामले में, आप याद कीजिए जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के कॉन्टेक्स्ट में कि एक एक समय प्रचारित किया गया कि टुकड़े टुकड़े गैंग ने नारे लगाए थे भारत के खिलाफ, और वो जो टुकड़े टुकड़े गैंग था उसमें Kanhaiya Kumar था, Umar Khalid था और जेएनयू के लड़के लड़कियां थे।
जी बिल्कुल।
आप हमको बताइए कि वो तस्वीरें दिखाई गई थी नारे लगाते हुए एक टेलीविजन चैनल द्वारा, जिसको और चैनलों ने भी दिखाया बाद में, और उस समय भी कई लोगों ने दिखाया।
हम्म
आज तक नहीं मालूम कि मुंह बांध कर वो नारे लगाने वाले लोग कौन थे, इसका कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं।
बिल्कुल।
और जेएनयू के लड़कों पर तोहमत लगा दी गई कि ये एंटी नेशनल हैं, और जब खोजबीन हुई, जब पड़ताल हुई तो कोर्ट ने कहा कि कोई आधार नहीं है और उनके खिलाफ मुकदमा नहीं बनता। लेकिन इसको
बिल्कुल, ये
और फिर
कितने
प्रचार तंत्र
और फिर
लोग जानते हैं?
बिल्कुल
और फिर देखिए
गांव में, कस्बे में कितने
ठीक है
Smriti Irani ने इस बार फिर भारत जोड़ो यात्रा पे कहा कि
लोग इसको जानते हैं?
ठीक है, हाँ
टुकड़े टुकड़े गैंग है। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री बोलते हैं कि टुकड़े टुकड़े गैंग के स्लीपर सेल में है शबाना आजमी और नसीर।
ठीक है, बिल्कुल। उनके पास ये बहुत एक आसान सी बात है, बल्कि असली टुकड़े टुकड़े गैंग कौन है वो मेरी अगली खबर जो है वो प्रमाणित कर रही है। बंगाल में प्रदर्शन हुआ, जाहिर सी बात है विपक्ष को पूरा अधिकार है सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करने का, खासकर Mamata Banerjee के तेवर। कभी-कभी ऐसा लगता है कि ममता दीदी ना बनके दादा बन जाती हैं और इसलिए विपक्ष को सक्रिय होकर सड़क पर उतरने की जरूरत है। मगर हमने क्या देखा? हमने देखा कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने पुलिस की गाड़ी को जलाया, दो पुलिस वालों पर इस बेरहमी से हमला किया कि मानो उनकी जान ले लेते। अब यही कोई और करता तो उसे टुकड़े टुकड़े गैंग बताया जाता, न जाने क्या क्या कहा जाता। क्या है इस खबर का पंच? उर्मिलेश आप बताएं।
नहीं देखिए अभिसार, मैंने हाल के वर्षों में, बल्कि दशकों के दौरान, हाल के डिकेड्स में मैंने ऐसी घटना कभी नहीं देखी जब केंद्र की सत्ताधारी पार्टी, केंद्र में जो सत्ताधारी पार्टी है, जो सरकार चला रही है, जो अपने को देशभक्त सबसे बड़ा मानती है, सबसे बड़ा देशभक्त मानता है संगठन, और बताती है कि वो हिंदुत्व, वो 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 इस देश की सबसे राष्ट्रवादी पार्टी है, वो राष्ट्र को तोड़ने वाली, राष्ट्र को तोड़ने वाली गतिविधि में सीधे शरीक होती है और पूरा मीडिया खामोश रहता है। आश्चर्यजनक है।
आशा आप बताएं क्या है इस खबर का पंच?
अभिसार देखिए, इसमें जो मीडिया की भूमिका है वो जबरदस्त है। मुझे तो कई बार लगता है कि जो भक्तों की टोली है, सरकार के भक्त गण हैं, ट्रोल आर्मी है, उनसे भी ज्यादा भक्ति दिखाने पर हमारा मीडिया, कॉरपोरेट मीडिया उतारू है। और इसकी जीतती जागती मिसाल बंगाल से दिखाई देती है कि मीडिया को बिहार में कोई घटना हो जाती है तो जंगल राज दिखाई देता है, लेकिन यहां पर जब भाजपा के कार्यकर्ता वीडियो पर, वीडियो पे कैद है वो फुटेज, पांच सात मिनट लगाते हैं कि किस तरह से पुलिस की गाड़ी को जलाया जाए, सब कुछ कैमरे में है, लेकिन वहां जंगल राज, भाजपा का जंगल राज, अराजकता नहीं दिखाई देती। अभिसार, अभिसार क्या है इस पे आपका पंच?
देखिए, मीडिया जब तक खामोश रहेगा और आगे भी खामोश रहेगा तो भारतीय जनता पार्टी के हौसले बुलंद होते जाएंगे और ये तमाम हदों को पार कर देगा। एक छोटी सी मिसाल दूंगा इस पंच में। अमित मालवीय ने बाकायदा ट्वीट किया कि ध्यान भटकाने के लिए देखो किस तरह से टीएमसी जो है पत्थर फिकवा रही है, आग लगवा रही है, बल्कि आग तो उन्हीं के पार्टी के कार्यकर्ताओं ने लगाया और ये वीडियो प्रमाण में सामने उभर कर आया। भाजपा के हौसले जो है तमाम हदों को पार कर चुके हैं, जो लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं है। उर्मिलेश जी, मैं आपसे यहां पर शुरुआत करना चाहूंगा। आ, ऐसे में जब आप देख रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी की हरकतों पर कोई अंकुश नहीं है, और कल्पना कीजिए यही किसी और विपक्ष पार्टी ने किया होता तो अगले दस सालों तक उसे आतंकवादी बताने का काम जो है मीडिया करता, बार बार उन तस्वीरों को प्ले किया जाता अगर यही समाजवादी पार्टी या आरजेडी ने किया होता।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत सारे ऐसे राजनीतिक दल हैं, क्षेत्रीय और छोटे मझोले दल, जिनकी गतिविधियां अगर आंदोलनकारी ज्यादा हो जाती हैं, वो वो आम जनता, चाहे वो आदिवासी हों, चाहे गरीब लोग हों, मजदूर हों, उनके सवालों को लेकर वो सड़क पर आती हैं, तो उनको मीडिया में यही बड़ी ताकतें जो हैं, खासकर जो बड़े राजनीतिक दल हैं सत्ता में जब होते हैं तो उनको एंटी नेशनल के रूप में प्रचारित करते हैं, जबकि वो गरीब लोगों के सवाल उठा रहे होते हैं, वो प्रदर्शन कर रहे होते हैं, उनको एंटी नेशनल और न जाने क्या-क्या कहते हैं। लेकिन आप सोचिए कि देश का सबसे बड़ा राजनीतिक दल, जो अपने को विश्व का सबसे बड़ा राजनीतिक दल कहता है, उसके कार्यकर्ता खुलेआम पुलिस को मारते हैं, पुलिस अफसर को इस तरह घायल करते हैं कि वो अस्पताल में पड़ा रहता है, लोग लोग मर जाता है एक पुलिस वाला, और इस तरह से सीधे सीधे प्रदर्शनकारी जो है गाड़ी जला देते हैं पुलिस की, और इसके बावजूद इस देश के जो बड़े जो जो किरदार है, जो सत्ता में बैठे लोग हैं, उस पर कुछ भी अफसोस नहीं जाहिर करते।
जी
पूरा इंटायर मेन स्ट्रीम मीडिया खामोशी एकदम बरकरार रखता है। मैं समझता हूं कि ऐसा एक तरफा मीडिया, उसमें क्या किया जा सकता है, लोकतंत्र कैसे वाइब्रेंट होगा, कैसे जीवित रहेगा, ये बहुत कठिन काम है।
जी
इसलिए आज जरूरी इस बात का है कि जो विपक्षी दल हैं, जो अन्य संगठन हैं, उनको सीधे जनता से संवाद कायम करना चाहिए, क्योंकि मीडिया कुछ भी नहीं कर रहा है, खासकर मेन स्ट्रीम मीडिया।
जी ठीक है ठीक है। भाषा भाषा आप जानते हैं क्योंकि देखिए सोशल मीडिया पर लोग देख रहे हैं हकीकत और उनमें रोष बढ़ता जा रहा है कि देखिए ये क्या हो रहा है।
जी।
जब वो आंदोलन करने उतरते हैं, अग्नि अग्निवीर जब मुद्दे को लेकर जब आंदोलन करने उतरते हैं तो न जाने उन्हें क्या क्या कहा जाता है। किसानों को आपने वो अपनी मंजिल तक नहीं पहुंचा था, आपने उन्हें खालिस्तानी बता दिया, आपने सुप्रीम कोर्ट की एफिडेविट में कह दिया कि इस आंदोलन के पीछे खालिस्तान है।
तो वो एक असंतोष वहां पर भी पल रहा है जो इस समाज, इस देश के लिए अच्छा नहीं है।
जी, और सबसे बड़ी बात मुझे लगता है कि अभिसार ऐसा करके मीडिया अपनी साख को बहुत न्यूनतम स्तर पर ले जा चुका है।
हम्म।
आज की तारीख में अगर आप देखिए तो खबरें छुपाई नहीं जा सकती।
हम्म।
आप अवधारणा का खेल खेल सकते हैं लगातार, मास्टर स्ट्रोक आदि इत्यादि बताकर, लेकिन अवधारणा कितने समय तक? आखिर इलाहाबाद में जब फीस बढ़ी तो छात्र मशाल लेकर उतरे ना, उनको लगा कि उनके साथ गड़बड़ हो रहा है।
हम्म।
तो मुझे एक बात जरूर लगती है, और उसको मीडिया दिखाए ना दिखाए, आजकल व्हाट्सएप पर, सोशल मीडिया पर, पूरे जो इंटरनेट पर जो इस तरह की खबरें हैं, उन खबरों का प्रचार प्रसार शायद इसीलिए इतना बढ़ा है, इसीलिए इतनी साख बढ़ी है, क्योंकि वहां पर सच है।
जी।
तो जनता सच चाहती है क्योंकि ये उससे जुड़ा हुआ है।
जी।
बंगाल में आप कितना भी कह लीजिए, आपने कहा कि विपक्ष को अधिकार है, लेकिन विपक्ष का जो अधिकार है उस पर जिस तरह से भाजपा ने खेला, जिस तरह से हिंसा का साथ दिया, वो जिस तरह से नाजायज था और उस पर बात होनी चाहिए थी, मुद्दे होने चाहिए थे, बहस होनी चाहिए थी, हम सब जानते हैं वो गायब था।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ऐसा करके मीडिया ने यह बता दिया कि यह उसके लिए खबर नहीं, क्योंकि यह परेशान करने वाली खबर है।
ठीक है, ठीक है, बिल्कुल। जब किसान अपने मुद्दे उठाकर सड़क पर उतरे थे, किसान मर रहा था सिंघू और टीकरी बॉर्डर पर, कोई सहानुभूति नहीं, मीडिया की तरफ से कोई चर्चा नहीं, कोई विवेचना नहीं, और बदनाम किसान किया जा रहा था, मगर भारतीय जनता पार्टी को लेकर दोहरे मापदंड आप सामने देख ही रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया उर्मिलेश आपका और भाषा आपका भी। इंडिया की बात में बस इतना ही, हमें इजाजत दीजिए, नमस्कार।